हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। यहाँ पर इस वाले व्लॉग में मैं आप लोगों को जयमाला, कन्यादान, फेरे सब कुछ दिखाने वाली हूँ, तो कहीं मत जाइएगा, बने रहिए एंड तक। और हमारे दूल्हे को तो देखा नहीं था आपने, तो दूल्हे बाबू को देख लीजिए और बताइए कि दूल्हे बाबू कैसे लग रहे हैं, कैसी लग रही है दूल्हा दुल्हन की जोड़ी। पिछले व्लॉग में आप लोगों ने देखा कि दुल्हन की एंट्री कितनी ही अच्छे तरीके से हुई है। जीजा लोग, भाई लोग सभी गए थे गेट पे और उसको लेके आए दुल्हन को, तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा था और हम लोग भी थे पीछे पीछे। यहाँ पर स्टेज पे आने के बाद जयमाला होता है और बच्चों की तो देख रहे हैं ना शैतानियाँ, सब कुछ हो रहा है मगर बच्चे अलग ही परेशान हैं। यहाँ पर फूलों की वर्षा वगैरह सब हो रही है। धीरे धीरे दूल्हा दुल्हन अपना राउंड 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 कर रहे हैं और स्टेज पे बहुत ज़्यादा रश हो गया था, तो फोटोग्राफर ने बोला कि नहीं भाई, आप लोग सब नीचे उतर जाइए, दूल्हा दुल्हन रहेंगे। तो वैसे ही हुआ। हम लोग तो बहुत पीछे बैठे हुए थे और इतना अच्छा लग रहा था देखने में कि क्या ही बताऊं। हम लोगों को ये नहीं पता था कि स्टेज पे भी ये राउंड राउंड होता है। तो मैं और भाभी बैठे थे पीछे, तो हम लोग यही बात कर रहे थे कि देखो कितना ही अच्छा लग रहा है। और सब नीचे उतर गए तो और भी अच्छा लगा। जैसे जैसे फोटोग्राफर्स बताते रहे, ये लोग अपना वैसे ही करते रहे। तो आप लोग बताइएगा कि दूल्हा और दुल्हन की जोड़ी कैसी लग रही है, मेरी भतीजी कैसी लग रही है, आप लोगों को क्या पसंद आया, इसका लहंगा कैसा लग रहा है। और खूब सारा प्यार दीजिए, आशीर्वाद दीजिए दोनों को। आजकल तो अपना दूल्हा और दुल्हन की पहले से ही रहती है बॉन्डिंग कि हम ऐसे करेंगे और हम वैसे, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल सिंपल जयमाला हुई जो कि बहुत अच्छी लग रही थी। वो जो उठा लेते हैं ना लड़के को या लड़की को, तो वो मुझे पर्सनली मैं बताऊँ मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि लड़की को उठा ले तो उसको अनकंफर्टेबल लगता रहता है, लड़के को भी कोई उठा लेता है फ्रेंड्स वगैरह या जीजा जी लोग, तो सही नहीं लगता है। और ये वाली जयमाला जो थी बहुत अच्छी लग रही थी। <laughs> जैसे जैसे फोटोग्राफर बता रहे थे वैसे वैसे कर रही थी साक्षी। इसका नाम भी साक्षी है। आप लोग बताइएगा साक्षी कैसी लग रही है। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही थी, बहुत क्यूट लग रही थी। और आप लोग बहुत सारा प्यार आशीर्वाद दीजिए दोनों को।
हाँ जी। अभिषेक हैं, आशुतोष। आशुतोष हैं और आशुतोष रहते हैं खजूरी में और इनकी मम्मा बहुत बड़ी फ़ैन हैं Cook and Vlogs with Jha, the Thakur family vlogs Mithila की। और ऐसा लग रहा है जिस जिस तरह से इन्होंने सीक्वेंसेस बताए हैं सारे, ऐसा लग रहा है कि सच में सब कुछ देखा हुआ है, सब चीज़ बतेलखिन है। हाँ, अहाँके ब्लॉग शुरू भेल
कार्तिकेश्वर के जनऊ से लऽ कऽ अखन तक, मतलब उसके बाद तो फिर पीछे भी जाते हैं।
अखंड। राइट।
फॉरवर्डिंग में वहाँ से था शुरू तो साक्षी की शादी
तो बड़ नीक लागल हमरा तो सुन का बहुत अच्छा लगा सीरियसली।
नहीं नहीं है।
मतलब देख के कि हाँ ऐसे सब्सक्राइबर भी हैं जो इतने जुड़े हुए हैं जिनको एक एक सीक्वेंस याद है।
मेरा तो है मैंने नॉन स्टॉप एक तो डाला ही है डेली का।
हाँ।
सच में। और वो व्लॉग्स भी बहुत अच्छे थे।
अभी फरीदाबाद में शादी में भी गई थी तो
बहुत मस्त व्लॉग थे वो भी।
सही में ये ये पूरा देखता है।
नहीं हमें रटवाया जाता है सिलेबस की तरह जैसे कल एग्ज़ाम होगा।
और एक क्वेश्चन क्या कर रहे हैं मुझसे पता है?
हाँ।
दो चार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जो मैं कम्युनिटी डाल देती हूँ ये वाला व्लॉग देखा हम आपके व्लॉग क्यों देखें? हम आपके व्लॉग क्यों देखें? मैंने उसको भी लाइक कर दिया मैंने कहा चलो भाई एक दिन दो दिन पूछेगा फिर तो देखेगा ही है ना?
सही।
ब्लॉग बनाती हैं मिथिला वाला।
तो बहुत अच्छा। तो कह दियो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।
हाँ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते भी हैं और मेरी फैमिली में लगभग सबने कर रखा है।
बाकी सबको बोल दीजिए।
आप बाकी सभी कीजिए और मिथिला से जुड़ना है जड़ से जुड़ना है और ज़मीन से जुड़ना है तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हम लोग कोशिश करते हैं हर चीज़ अपना आप लोगों तक पहुँचाएँ और अच्छे तरीके से।
हाँ। हाँ। साल की छः शादी मिलेगी दो जनेऊ मिलेगा।
ज़्यादा भी हो जाता है कई बार ज़्यादा होता है।
हाँ ज़्यादा हो सकता है लेकिन मतलब एक ऑन एन एवरेज लेके चल रहा हूँ।
एवरेज मुंडन है या कोई हमारे रिचुअल्स होते रहते हैं
सही सही।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सारा।
तो पूरी पारिवारिक टीम है ब्लॉगिंग की। पहले मधु साक्षी फिर मामा जी आए फिर साक्षी और निराक्षी हो गया।
मामा जी हाँ निराक्षी को हो गया सही।
तो अब फिर केशु कार्तिक बड़े हो जाएँगे तो वो अपना सिंगिंग चैनल स्टार्ट कर सकते
नहीं।
नहीं वो नहीं करेंगे ये लोग तो
वो कुछ नहीं करेंगे नहीं ज़बरदस्ती कैमरा थमाया जाता है।
कोई बात नहीं सीख
बेटा
कैमरा हाँ।
जाएँगे।
थोड़ा रिकॉर्ड कर लो।
ज़रूरी बैक एंड पे तो चीज़ें ज़रूरी है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बढ़िया बहुत अच्छा लगता है। और मतलब फिर ये भी पता चलता है कि खजूरी भी आप लोगों का आना जाना हो जाता है।
गुड गुड।
हाँ खजूर
हाँ।
मनिंदर जी थे तो वो भी
हम्म
नानी सास है इनकी।
हाँ हाँ। वो कंसेप्ट क्लियर है उनकी मतलब जो अम्मा है वो मिलती रहती हैं तो
मिलती रहती।
अच्छा।
हाँ उनसे भी मिलना जुलना है।
बढ़िया।
उसी रोड पे लास्ट में जाके हम लोग रहते हैं।
आप आइए कभी मम्मा को लेके।
बिल्कुल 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 मैं कोशिश करता हूँ। Thank you.
और यहाँ पर बहुत प्यारे से फैमिली मेंबर मिले थे आशुतोष, बहुत ही अच्छा लगा मिलके। इतना ही जानते हैं वो लोग हम लोगों के बारे में कि मुझे लगता है कि हम लोग भी कभी कभी भूल जाएँगे अपने ब्लॉग्स वगैरह कि हमने एक हफ़्ते पहले क्या डाला था, कहाँ गए थे, मगर आशुतोष को सब पता थी। तो ये जान के ना मुझे सच में बहुत अच्छा लगा। सच में हमें भी कोई हमसे ज़्यादा जानता है जो आप लोग हैं। तो आप लोगों के इस प्यार के लिए मैं सबको दिल से thank you बोलना चाहती हूँ। आशुतोष के पूरी फैमिली को दिल से धन्यवाद कहना चाहती हूँ और इतना सारा प्यार देते हैं उसके लिए शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही प्यार देते रहिए। यहाँ पर खाने का टाइम हो गया था क्योंकि जयमाला वगैरह हो गई थी ना, पापा भी सुबह से बैठे हुए थे तो उनको भी अनकंफर्टेबल लग रहा था और थोड़े से पापा परेशान हो रहे थे। तो हम, मैंने बोला पापा को कि हम लोग खाना खाते हैं और फिर निकलते हैं। मगर भाई को थोड़ा सा रुकना था यहाँ पे, रिचुअल्स वगैरह भी थे, मुझे भी देखना था अच्छा लगता है। आप लोगों तक थोड़ी बहुत चीज़ें पहुँचाती रहती हूँ। तो आप लोग बताना कि कैसा लगता है आप लोगों को। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने डिनर किया और पापा को ना गाड़ी में ही बोला कि आप सीट पीछे कर दिया और पापा को वहीं पे लिटा दिया। थोड़ा सा उन्होंने आराम कर लिया क्योंकि पापा लड़का लेने गए थे। मिथिला में आप जानते ही हैं कि अपने आप लड़का नहीं आता है। शादी वाले दिन लड़की के यहाँ से बहुत सारे लोग जाते हैं। पाँच हो, ग्यारह हो, यहाँ पर सोलह लोग गए थे, पंद्रह सोलह गए थे I think सुनने में इतना ही आया है। और पंद्रह सोलह लोग मिलके उनको रिक्वेस्ट करके हाथ उठा के, वो भी बहुत सारे रिचुअल्स होते हैं जो कि मैंने छोटे मामा जी के शादी के टाइम में डाला था। आप लोग जाके पुरानी वीडियोस अगर देखना चाहते हैं तो देखिए, बाकायदा लड़के को लेने आते हैं और पान, नारियल, सुपारी, मखान लेके हाथ से उठाते हैं। कुछ अच्छा सा मंत्र बोला जाता है, बहुत ही अच्छा हेल्दी लाइफ के लिए तो वो सारी चीज़ें करते हैं और फिर लड़के को लेके आते हैं। और लड़के को लेके आते हैं तो आप लोग देख ही रहे हैं कि मिथिला में लड़के को लेके आते हैं तो स्वागत तो बहुत होता है, मगर थोड़ी सी कहते हैं ना गाली वाली सब दी जाती है, छेड़छाड़ सब किया जाता है। तो यहाँ पर वही सब चल रहा था, बहुत सारी लेडीज़ ने लड़के को घेर लिया था और यहाँ पर हो रहा था परिछन। इस वाले रिचुअल्स को परिछन बोलते हैं। ये रिचुअल हमारे ऐसे होते हैं ना कि इसमें सारी लड़कियाँ ही होंगी, लेडीज़ ही होंगी, इसमें जेंट्स वगैरह नहीं होते हैं, कैमरामैन और कुछ फोटोग्राफर्स और होते हैं या फिर जिनको फ़ोटो वीडियो लेनी होती है वो होते हैं। बाकी लेडीज़ ने इनको घेर रखा था और एक होती हैं बिधकरी, बिधकरी सारा कुछ इनको करती हैं, तैयार करती हैं दोबारा से। यानी आप घर से आए हो रेडी होके तो वो बेकार लग रहे हो, हम आपको अच्छे से सजाएंगे धजाएंगे रेडी करेंगे। तो आप लोग अगर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे मैंने एक रील भी डाली थी जिसमें निमिषा है, निमिषा बिधकरी बनी हुई है, ये भी भतीजी है मेरी, साक्षी से बड़ी सिस्टर है ये। और निमिषा यहाँ पे सारा चीज़ कर रही थी। तो सबसे पहले क्या होता है, फेस वॉश करके इनको क्रीम पाउडर ये वगैरह लगाया जाता है और फिर देखिए नाक पकड़ के पान के पत्ते से उठाया जाता है और पीछे से धमकाया भी जाता है, मुक्का भी लगाते हैं, उठो बैठो, ऐसे उठ बैठ करवाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें चल रही थी और हंसी मजाक भी बहुत चल रहा था। मिथिला में ये सब चीज़ें होती है। और मैं बताऊं आपको, लड़का अगर यहाँ का हो, नॉर्मल हम लोग मिथिला का लड़का ना हो तो परेशान होके भाग जाए कि ये लेडीज़ कितना परेशान कर रही हैं। बट मिथिला का लड़का में इतनी सहन शक्ति होती है ना कि सच में हंसते मुस्कुराते हुए हँसते और मुस्कुराते हुए सारी चीज़ें वो करता है तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। सच में ये रिचुअल्स ही होते हैं, बचपन से बच्चे देखते हैं, जानते हैं, सीखते हैं तो अपने कल्चर में अपनी सारी चीज़ों में ढल जाते हैं और उनको पता होता है कि मेरी शादी में भी ऐसे ही मैं परेशान होने वाला हूँ तो नॉर्मल सारी चीज़ें होती है। और यहाँ पे देख रहे हैं दूल्हे को परेशान कर रहे हैं लड़कियाँ, लेडीज़ वहाँ पे, और बहुत हँसी मजाक चल रहा था। यहाँ पर मैं भी थी ऊपर फ़ोटो वगैरह करवा रही थी। फ़ोटो तो हमारा बनता है, ये सारी भतीजियाँ आ जाती है कि बुआ आपके साथ बुआ जैसा नहीं लगता है, आप मुझे हमें बड़ी बहन की तरह लगती हो।
और हमारे यहाँ पे ना लड़के को इतनी ज़्यादा परेशान कर देते कि बेचारा परेशान ही हो जाता है। तो पीछे देख रहे हैं आप, परीछन हो रहा है जिसमें लड़के को हद से ज़्यादा सारी लेडीज़ मिलके परेशान कर रही है। और लड़के के पास यानी दूल्हे के पास कोई भी खड़ा नहीं है दूल्हे के साइड का। तो बहुत ही ज़्यादा ये दुख वाली बात लगती है कि लड़का अकेले है और यहाँ पे इतनी सारी लेडीज़ ने घेर रखा है और उसके साथ अजूल फजूल सब करते हैं। तो ये मिथिला का रिचुअल है, आप लोगों के यहाँ ऐसा होता है कि नहीं, ये ज़रूर बताइएगा।
बेदी घूमने के बाद यहाँ पे उठंगर कुटाने की विधि हो रही है। ये तो दूल्हे के हाथ से यहाँ पे धान डाला जाता है ओखली में और ये आठ जो है ब्राह्मण होते हैं वो आके बंधन में बंध के कूटते हैं और ये दुल्हन को भी यहाँ पे ले आते हैं हम लोग। और यहाँ पे हो जाता है कन्यादान का टाइम। कन्यादान के टाइम में सभी की आँखें बहुत ज़्यादा नम हो जाती हैं। बेटी ना चीज़ ही ऐसी है कि सब सब रोने लगते हैं, मैं आपको क्या ही बताऊँ। कन्यादान के टाइम सभी रो रहे थे और कन्यादान देखने के बाद हम लोग थोड़ा सा रुकते हैं यहाँ पे, फेरे वगैरह देख के फिर निकल जाते हैं क्योंकि पापा परेशान हो रहे थे गाड़ी में और बच्चे भी थे तो नेक्स्ट डे उनका एग्ज़ाम था। यहाँ पे सारे रिचुअल्स, इससे भी ज़्यादा थोड़ा सा शायद मामा जी ने रिकॉर्ड किया है, मेरे पास इतना ही था क्योंकि मेरी बैटरी डाउन हो गई थी। और देखिए हम लोग यहाँ पे बैठे हुए सारा कुछ देख रहे हैं। बहुत सारी जो दीदियाँ थी, मामी थी, मौसी थी, मौसी लोग मिल रहे थे यहाँ पे। तो मम्मी का भी थोड़ा बहुत चर्च यहाँ चल रहा था कि कैसे क्या हो गया। तो सब कुछ ऐसे अचानक हो गया ना, सबको आश्चर्य लग रहा था मम्मी के बारे में जान के, सुन के। यहाँ पर मैं बैठी हुई हूँ, भाभियाँ बैठी हुई हैं, पीछे मामी है, दीदी लोग हैं, सभी लोग हैं, रिचुअल्स हो रहे हैं और अब हो जाता है फेरों का टाइम। तो यहाँ पर फेरे भी हो रहे हैं, फेरों के लिए मैंने किसी को फ़ोन दिया था शायद तो बस जैसे रिकॉर्ड हुआ है आप लोग उसको थोड़ा सा इग्नोर करिएगा। कैसे लग रहे हैं दोनों? आप लोगों में कैसा होता है ये ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं बार बार पूछती हूँ कि आप लोगों में कैसे फेरे लिए जाते हैं। हम लोगों में सिंपल फेरा नहीं होता है। ये जो लावा है ना, लावा छीट के ही होता है। लावा इसकी सूप में ना भाई डालता रहता है और ऐसे फेंकते रहते हैं और गीत भी चलता रहता है, जो पारंपरिक गीत होते हैं हमारे कल्चर के, लावा छीटने का वो चल रहा है, सब कुछ आ, होता है। आप लोग भी बताना आप लोगों के साइड क्या होता है। ये सारी चीज़ें देखी हमने और विदाई नहीं होती है, सभी अपने अपने घर चले जाते हैं, हम लोग भी अपना घर की तरफ रवाना होते हैं। ज़्यादा रश तो नहीं मिला था, जाते वक्त हमें एक घंटा लगा था लगभग और आते वक्त हम पैंतीस से चालीस मिनट में आ जाते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा रोड खाली थे। यहाँ पे ट्रैफिक दिख रहा है, उसके बाद तो ट्रैफिक ही नहीं था। पहुँच जाते हैं घर। आप लोग अगर अभी तक इस चैनल पे बने हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिया करिए। लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और कमेंट ज़रूर करिए कि आपको हमारी मिथिला की शादी कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।